हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। इसी साल के शुरुआती महीनों में ईरान और Pakistan के बीच में रिलेशंस इतने खराब हो जाते हैं कि ऐसा लगने लग गया था कि Pakistan का आज के डेट में कोई देश सबसे बड़ा दुश्मन है तो वो है ईरान। लेकिन महज तीन से चार महीनों के भीतर ही ईरान और Pakistan एक ज्वाइंट स्टेटमेंट रिलीज करते हैं, जहां पे वो ये कहते हैं कि दोनों देश काफी इंटरेस्टेड है बायलैटरल ट्रेड को बढ़ाने के लिए और इनका टारगेट है कुछ 10 billion American dollars annually trade करने का। वहीं पे बहुत सारे एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि ईरान और Pakistan के बीच में रिलेशंस अच्छे होने का जो चांसेस है वो ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर में एक्सपर्ट्स क्या ऐसा क्यों कहना है और क्यों ईरान और Pakistan का इस वक्त क्लोज आना महज एक मजबूरी है। इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये ऑफिशियल फोटो रिलीज किया गया है और इनका नाम है Ebrahim Raisi और ये तीन दिनों का ऑफिशियल विजिट पे Pakistan आए हुए हैं, जहां पे Ebrahim Raisi और Shehbaz Sharif मिलकर ये कहते हैं कि ईरान और Pakistan के बीच में जो व्यापार है वो एनुअली कुछ 10 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स तक होना चाहिए और लगभग Pakistan और ईरान के बीच में जो करंट बायलैटरल ट्रेड है ये कुछ 2 बिलियन के आसपास है। सबसे पहले हम समझते हैं कि आखिर में Iran Pakistan के ऊपर और Pakistan ईरान के ऊपर क्या एलिगेशंस लगाता है। अब किसी भी चीज को समझने का जो सबसे बेहतरीन तरीका होता है वो होता है मैप के जरिए। अब जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं कि एक बलूचिस्तान तो Pakistan में पड़ता है जो कि ऑलमोस्ट हम सभी को पता है, और दूसरा बलूचिस्तान पड़ता है ईरान में जिसको कहते हैं सिस्तान एंड बलूचिस्तान। चाहे बलूचिस्तान ईरान का हो चाहे बलूचिस्तान Pakistan का हो, इन दोनों एरियाज के लोगों में एक चीज कॉमन है कि ये अपने आप को ईरान के साथ या Pakistan के साथ कनेक्ट नहीं करते हैं और इनका काफी सालों से ये डिमांड है कि उनका एक अलग देश होना चाहिए। अगर हम बात करें Pakistan के पॉलिटिक्स का या Pakistan के आर्मी का, तो वहां पे जो डोमिनेंस है वो पंजाब प्रोविंस का ज्यादा है। वहीं अगर हम देखें तो Pakistan का सबसे जो मिनरल रिच एरिया है वो है बलूचिस्तान, लेकिन यहीं के लोग सबसे गरीब हैं। तो कहने का मतलब है कि बलूचिस्तान जो Pakistan में पड़ता है वो कभी भी अपने आप को Pakistan का हिस्सा मानना ही नहीं चाहते हैं। चाइना और Pakistan के बीच में एक इकोनॉमिक डील साइन होता है जिसको हम कहते हैं चाइना Pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर। तो मोस्टली जितने भी जो प्रोजेक्ट हैं जो बलूचिस्तान में हो रहा था उसके ऊपर इतने सारे अटैक्स किए गए बलूच लिबरेशन आर्मी के द्वारा कि Pakistan को या चाइना को दोनों को मिलके उन सारे प्रोजेक्ट्स को बंद कर देना पड़ा। उसके बाद अगर हम दूसरा रीजन देखें तो कितनी बार ऐसा हुआ है कि बलूचिस्तान जो ईरान में पड़ता है यहाँ के लोग अपने सरकार के खिलाफ रेजिस्टेंस करते हैं तो इनको सपोर्ट मिलता है वैसे बलूची लोगों का जो Pakistan में है। तो कहने का मतलब है कि ये लोग अपने आप को एक ही फैमिली का हिस्सा मानते हैं और एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। इसी बीच क्या होता है कि ईरान कितनी बार ये एलिगेशन लगाया है Pakistan के ऊपर कि उनका कोई भी कंट्रोल नहीं है बलूची लोगों के ऊपर, तो कहने का मतलब है कि जितने भी जो अटैक्स ईरान में हो रहे हैं तो उसके पीछे का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है वो Pakistan की सरकार का बनता है। तो कुछ ऐसा ही एलिगेशन लगाया गया है या लगाया जाता है Pakistan के द्वारा भी। तो उसी के वजह से जब भी ईरान अटैक करता है तो वो बहुत ही टारगेटेड तरीके से Pakistan के बलूचिस्तान प्रोविंस में करता है, जहां पे वैसे ग्रुप्स छुपे हुए होते हैं जिनका एक्टिविटीज ईरान के खिलाफ होता है। और ये सिलसिला काफी लंबे सालों से चलता हुआ आ रहा है। क्योंकि ईरान के रिलेशन इसराइल और यूएसए के साथ अच्छे नहीं हैं और इस महीने के शुरुआत से हम कह सकते हैं कि ईरान का जो रिलेशन है वो इसराइल के साथ और भी खराब हुआ है। तो इस बीच किसी भी तरीके से ईरान के प्रेसिडेंट Ebrahim Raisi वो पीएम Shehbaz Sharif को ये बताते हैं कि ईरान और Pakistan दोनों मिलके जो पैलेस्टीनियन कॉज है उसको सपोर्ट करते हैं। सो इन अ वे ये कहना चाहते हैं कि Pakistan और ईरान दोनों कंसर्न्ड हैं जो भी पैलेस्टीन में हो रहा है, खास करके जो गजा में हो रहा है उसको लेके। नॉर्मली ऐसा देखा जाता है कि किसी भी देश के अगर प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट जाते हैं तो उनका जो स्टेटमेंट होता है वो काफी बढ़ चढ़कर स्टेटमेंट होता है। तो कुछ ऐसा ही कहा गया है Ebrahim Raisi और प्राइम मिनिस्टर Shehbaz Sharif के द्वारा। वैसे तो बहुत सारे वजह है कि क्यों Pakistan और ईरान के बीच में जो रिश्ते हैं वो अच्छे नहीं हो सकते हैं, लेकिन अगर हम कुछ लिमिटेड एग्जाम्पल्स का इस्तेमाल करके हम समझें तो हमें मालूम पड़ता है कि जब से Pakistan एज एन कंट्री एक नया देश बनता है तब से वो काफी क्लोज हो जाता है यूएसए का। यूएसए Pakistan को अपने क्लोज इसलिए रखा था क्योंकि यूएसए को काउंटर करना था यूएसएसआर को, और बहुत हद तक मिडिल ईस्ट के हम कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट जो देश हैं वो काफी क्लोज हैं यूएसए और इसराइल का। सऊदी अरेबिया और ईरान के बीच में संबंध इतने बुरे हैं जिसको शायद आप शब्दों में बयान नहीं कर सकते हैं, और ये बात सऊदी अरेबिया भी मल्टीपल टाइम्स कह चुका है और ये बात ईरान भी कह चुका है। और इनके बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है या टेंशन है वो रिलीजन को लेके बिल्कुल भी नहीं है। दोनों देशों को अपने आप को मुस्लिम वर्ल्ड में लीडर दिखाना है, बताना है। और Pakistan की जो इकॉनमी है वो डिपेंडेंट है लोन के ऊपर, और Pakistan को लोन तभी मिलेगा जब उसकी नजदीकी यूएसए के साथ रहेंगे। और इनफैक्ट Pakistan पिछले साल यूएसए के कहने पे यूक्रेन और इसराइल दोनों को अपने वेपन्स बेचे थे और बदले में Pakistan को आईएमएफ से कुछ लोन वगैरह मिल गया था। तो कहने का मतलब है कि Pakistan चाह के भी कभी भी ईरान से अपनी नजदीकी को नहीं बढ़ा सकता है। एक तो Pakistan में बहुत ही सीरियस लीडरशिप क्राइसिस है और उसके अलावा भी क्योंकि Pakistan के पास अपनी कोई इकॉनमी है नहीं, और अगर अभी देखा जाए यूएसए, सऊदी अरेबिया, यूएई में तो ईरान इनके सामने स्टैंड ही नहीं करता है। तो कोई भी देश कभी भी कमजोर के साथ अपने रिलेशन को अच्छा करना नहीं चाहता है। क्योंकि Pakistan और ईरान दोनों नेबरिंग कंट्री है, इस ईरान और Pakistan मिलकर एक अग्रीमेंट साइन करते हैं जहां पे वो गैस पाइपलाइन को बनाने की बात करते हैं। Pakistan और ईरान के बीच में जो जिस गैस लाइन प्रोजेक्ट के ऊपर अग्रीमेंट किया गया था वो लगभग लगभग कुछ 1700 से 1800 किलोमीटर लंबा है, जो कि हम कह सकते हैं कि ईरान ने अपने साइड में उस गैस लाइन प्रोजेक्ट को ऑलमोस्ट कंप्लीट कर दिया है, लेकिन Pakistan उसको अब तक कंप्लीट नहीं कर पाया है। एज अ रिजल्ट ईरान धमकी देता है Pakistan को कि आपने जो प्रोजेक्ट पे साइन किया था आप उसको फुलफिल नहीं कर रहे हैं, तो इसलिए आपके ऊपर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में केस किया जाएगा। जैसे ही ये बात दोबारा से पब्लिक प्लेटफॉर्म में आता है तो वैसे ही यूएस का काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट आता है जहां पे वो ये कहते हैं कि Pakistan और ईरान गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट को यूएस अलाउ नहीं करता है और अगर Pakistan ईरान के साथ किसी भी तरीके का इकोनॉमिक डील करता है तो वो कहीं ना कहीं यूएसए का सैंक्शंस को अट्रैक्ट करता है और Pakistan में इतना दम नहीं है कि वो ईरान से अपने नज़दीकी को बढ़ाने के लिए यूएसए का सैंक्शंस को एक्सेप्ट कर ले। तो इन अ वे अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आएगा कि क्योंकि अभी इसराइल और ईरान के बीच में टेंशन्स काफ़ी ख़राब हुए हैं तो कहीं ना कहीं ईरान अपने आप को कुछ इस तरीके से दिखाएगा कि उसके पास और भी अलग अलग मुस्लिम कंट्रीज का सपोर्ट है। तो हम बहुत हद तक कह सकते हैं कि इब्राहिम राइजी का Pakistan आना ये सिर्फ एक दिखावा है और ये भी ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है कि ईरान और Pakistan के बीच में बायलैटरल ट्रेड एनुअली 10 बिलियन तक पहुंच भी पाएगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.